हेलो दोस्तों नमस्कार मैं डाक्टि मनीश सर अपने चैनल में आपका स्वगत करता हूँ आजे दोस्तों हम लोग पढ़ा जाए फैराडे के बिद्दु चुमकी प्रयाण के नियम फैराडे के बिद्दु चुमकी प्रयाण के नियम फैराडे ने दो नियम दिया था प्रथ प्रतम नियम जो को नियम का नियम भी कहते हैं फ्राडे के प्रतम नियम को नियम का नियम भी कहा जाता है फ्राडे ने अपने प्रतम नियम में क्या कहा था ध्यान समझेगा उन्होंने कहा कि जब किसी परिपत से बद्ध जब किसी परिपत से बद्ध चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा होता है तो जब किसी परिपत से बध्ध चुंब की फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा होता है तो परिपत में एक प्रेरीद बिद्धुद बाहक बल उत्पन हो जाता है जब किसी परिपत से बद्ध चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा होता है तो परिपत में एक प्रेरीद बिद्धुद बाहक बल उत्पन हो जाता है ठीक है और यह जो परिपत में प्रेत बिद्द बहग बल उत्पन हो रहा है इसका परिमार चुम्बकी फ्लक्स के परिवर्टन के रिडातमक दर के बराबर होता है. ठीक है रिडात्मक दर के बरावर होता है पर्थम नियम क्या है कि जब किसी परिपत से बद्ध चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा हो तो परिपत में एक प्रेरिद विद्धूद बहागबल उत्वन हो जाता है जिसका परिमाण जिसका मान चुम्ब की फ्लक्स के पर यदि यदि डेल्टा टी समय अंतराल में यदि डेल्टा टी समय अंतराल में चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन यदि डेल्टा टी समय अंतराल में चुम्ब की फ्लक्स चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन चुमकी फ्लक्स में परिवर्तन डेल्टा ठीक है चुमकी फ्लक्स में परिवर्तन डेल्टा फाई भी हो तो परिवर्तन डेल्टा फाई भी हो तो परिवर्तन डेल्टा फाई भी हो तो बटे डेल्टा ठीक है जब किसी परिवर्त में जब किसी परिवर्तन से बद्ध चुमकी फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा हो डेल्टा फाई भी हो तो एक प्रेरिद्विदू बहागबल उत्पन हो जाएगा जिसका मान चुमकी फ्लक्स में परिवर्तन के रिडात्मक दर के ब बिड़ाबर माइनस, डेल्टा 5E, बटे 4D jay Jeśli डेल्टा T समय अंतराल में, चुम्बकी फलकस में परिवर्तन डेल्टा 5E हो, तो परिपत में प्रेध बिदू भागव ली बड फारबर माइनस डेल्टा 5E, बटे 4 होगा, ठीक है, अगर हम एक सीमा में देखें, लिमिट लगाएं, सीमा में, डेल्टा टी टेंस टू जीरो, समय में जो परिवर्तन हो रहा है डेल्टा टी, वो जीरो के नजदीखो बहुत कम हो, तो ई बराबर माइनस लिमिट, लिमिट डेल्टा टी टेंस टू जीरो, तो उस कंडीशन में डेल्टा फाइबी बटे डेल्टा टी को हम लिख सकते हैं माइनसदी फाइबी, दी फाइबी बटे दी टी, d5b बटे dt तो यदि लेमिट delta t tends to zero हो तो e बरावर हो जाएगा minus d5b बटे dt e बरावर minus d5b बटे dt ठीक है? यह हो गया रात्मक्छीन है आपर जो आया है रात्मक्छीन यह बता रहा है कि प्रेरित बिद्दुद बाहग बल सदेव फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करती है प्रेरिद बिद्दु बाहगबल जो उत्पन हो रही है वह सदेव फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करती है ठीक है तो इस तरह से आपने फराडे के बिद्दु चुमकी प्रिवर्तन का पर्थम नियम देखा कि जब किसी परिपच से बद्द चुम्ब की फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा होता है तो परिपच में एक प्रेरिद विद्रुद बाहगबल उत्वन हो जाता है और जिसका परिमाड चुम्बकी फ्लक्स के परिवर्तन के रिडात्मकदर के बराबर होता है अर्थात E बराबर माइनस डेल्टा 5B बटे डेल्टा T है यदि समय परिवर्तन बहुत कम हो टेंस टू जीरो हो तो E बराबर माइनस D5B बटे DT हो जाएगा ठीक है रात्मकचिन रात्मकचिन हमें यह बता रहा है कि प्रेद बिदू बाहकबल सदेव प्लक्स परिवर्तन का विरोध करता है ठीक है अब यदी D5B Bevor में हो D5B किसमे लिया गया हो hof Bevor में D5B Bevor में हो आज समय DT जो हो है वह सेकेंड में हो तो प्रेद विधूरबागवल जो E होगा वह Bolt में आ जाएगा ठीक है तो यदी D5B Bevor में हो DT सेकेंड में हो तो प्रेद बिधुद बाहग बल E बोल्ट में होगा ठीक है यह जो समीकरण आप देख रहे हैं E बराबर माइनस D5 B बटे DT ठीक है यह स्वतंत्र प्रायोगिक नियम को व्यक्त करता है यह समीकरण जो है स्वतंत्र प्रायोगिक नियम को व्यक्त करता है जो अन्य प्रायोगिक नियम से भी उत्पन नहीं किया जा सकता है ठीक है यह एक सोतंत्र प्रायोगिक नियम को यह ब्यक्त कर रहा है जिसको किसी अन्य प्रायोगिक नियम से उत्पन नहीं कर सकते हैं डिराइब्ड नहीं कर सकते हैं यह सोतंत्र प्रायोगिक नियम को ब्यक्त कर रहा है E बरावर माइनस D फाई B बटे DT ठीक है अब जो है यदि परिपत में कोई कुंडली है जिसमें तार के यन फेरे हो तब क्या होगा ठीक है तो यदि परिपत में कोई कुंडली हो जिसमें तार के यन फेरे हो जिसमें तार के यन फेरे हो तो यदि परिपत में कोई कुंडली हो जिसमें तार के यन फेरे हो तो परतेक फेरे में बिद्धुद बाहग बल प्रिरित होगा तथा सभी फेरों के बिद्दुद बाहग बल जुड़ जाएंगे यदि कुंडली में तार के यन फेरे होंगे तो प्रतेक फेरे में बिद्दुद बाहग बल उत्पन होगा और सभी फेरों के बिद्दुद बाहग बल जुड़ जाएंगे यदि कुंडली में फेरे बहुत पास-पास हो तो प्रतेग फेरों से गुजरने वाला चुमकी फ्लक्स यह कही होगा यदि कुंडली में फेरे क्या हो बहुत पास-पास हो तो प्रतेग फेरे में से गुजरने वाला चुमकी फ्लक्स यह कही होगा ठीक है उस condition में पूरी कुंडली में प्रेरित बिद्धुद बाहग बल कितना होगा उस condition में प्रेरित बिद्धुद बाहग बल जो होगा पूरी कुंडली में तो e बराबर माइनस यन डेल्टा फाइब बटे डेल्टा टी होगा इसको इस तरह से लिख सकते हैं इन इन वेकेट न फाइबी बटे डेल्टा त्व बटे डेल्टा को बाहर करदीा गया है ठीक है तो e बर आवर- funky यन देल्टा 5B ब्रेकेट में लिख दिएये यन 5B ब्रेकेट के नोरी अथे यहां पर जो यन 5B आप देख रहे हैं यन 5B यन फाई बी यह जो है यन फाई बी यन फाई बी टिक है यन फाई बी कुंडली में फ्लक्स ग्रंथिकाओं की संख्या कालाती है यन फाई बी क्या कालाती है कुंडली में फ्लक्स ग्रंथिकाओं फ्लक्स ग्रंथिकाओं की संख्या फ्लक्स ग्रंथिकाओं की संख्या फ्लक्स लिंकेज कलाती है नमबर फ्लक्स ग्रंथिकाओं फ्लक्स लिंकेज की संख्या कलाती है इसका मातरक जो होता है वेबर वेबर टर्न होता है वेबर टर्न होता है यन 5B जिसे flux गरंथिका कते हैं, flux linkages कते हैं, इसका मातरक बेबर टर्न होता है, ठीक है? यह था आपका फेराडे के विद्दुचुम की प्रण का पर्थम नियम E बराबर माइनस D5B बटे DT या E बराबर माइनस देल्टा 5B बटे देल्टा T ठीक है? अब आते हैं दुती नियम की बात करते हैं, फेराडे का दुती नियम क्या है? ठीक है? तो फेराडे का जो दुती नियम है, जो सेकेंड ला है, उसे लेंज का नियम भी कहते हैं, फेराडे के दुती नियम को लेंज का नियम भी कहते हैं, ठीक है? दुती नियम में क्य का गया है तो फेराडे का जो आपका दुतिय नियम है सेकेंड लाइब दुतिय नियम किसी परिपथ में किसी परिपथ में प्रेरित किसी परिपथ में प्रेरित बिद्धूत बाहक बल अथवा प्रेरित धारा की दिशा प्रेरी धारा की दिशा सदेव हमेशा सदेव ऐसी होती है कि यह उस कारण का बिरोध करती है उस कारण का बिरोध है उस कारण का बिरोध करती है जिससे की स्वैम उत्पन होती है तो दुतिय नियम में जिसे लेंज का नियम भी करते हैं बताया गया है कि यदि किसी परिपत में प्रेद्विल भाग बल या प्रेद्धरा उत्पन हो तो उसकी दिशा सदेव ऐसी होगी यह उस कारण का बिरोध करेगी जिससे वस्वैम उत्पन होती है इसे फराडे का दुतिय नियम या फिर लेंज का नियम कहा जाता है इसको आपको अलग से बताया गया है थैंक यू कर दो